वेज अंसार में आपका एक बार फिर से स्वागत है सपने भला हाकिकत में तब दिल ना हो पाएं यह हमें आने वाले बविश्य के संकीत जरूर देते हैं जो या तो हमारे जीवन में खुश्य लेकर आता है या फिर परेशानियां सावन का महत्व हमारे हिंदु दर्वे बहुत है पूरे एक महीने सावन में लोग अच्छे मन से वैवान शिर्ग की पूजा वैरातना करते हैं खास करते शिवलिंग की इस पवित्रमा हर तरफ हर याली चाही रहती है और सारा बातवर खुश्णुमा सा प्रतीत होता है वही बात अगर स्वपन शास्त्रों की करे तो इस पात महीने में दिखने वाले स्वपनों का भी अपना खास महत्व होता है तो दोस्तों आप सोच में पढ़ गए हैं कि वह कुछ से सपने हैं तो चलिए दोस्तों वेतंसार आपको आज विस्तार से इसके वाले में बताने जा रहा है कि सावन महा में वह कौन से पांच खास सपने होते हैं और उन्हें देखने का क्या मतलब होता है सबसे पहले नमबर एक सावन में शिवलिंग को सपने में देखने का है सावन के पवित्र महीने में अगर आपको शिवलिंग दिखाई दे तो खोश हो जाएए क्योंकि यह बहुत ही शुब संकेत माना चाते है यह आपको संकेत देता है कि आपकी कोई मानोकामना जल्द ही पूरी हो सकती है और साथ ही धन की समस्या भी दूर होने वाली है नमबर दो सावन में भगवान भोलेना और मादा पारवती को सपने में देखने का अर्थ वही सपने में आपको बगवान बोलेना और माता पारवती के दर्शन हो तो समझ चाहिए कि आपकी जिंदेगी में कुछ बहुत अच्छा होने वाला है और वही अगर यह सपना को एक कुवारी लड़की देखती है तो उसकी शादी जल्द ही होने का संकेत होता है यह सपना सपने में आपको शिव मंदिर दिखाई देता है तो यह समझ चाहिए कि आपकी हर परशानी और तकलीफे जल्द ही दूर होने वाली है ऐसे सपने आपको सावन में आए तो सुबह उटकर शिव के मंदिर जाहिए और शिवलिंग पर दूर चड़ाए नमबर चाथ सावन में भगवान शिव को सपने में तांडव करते हूँ देखने का आथ दोस्तो इस बात का धिया लखे कि सावन में अगर आपको सपने में भगवान शिव तांडव करते हूँ नजर आए तो समझ जाएं कि आपका फसा हुआ धन जल्द ही मिल सकता है सपने में तो शुल देखना भी बहुत शुख माना जाता है दोस्तो पांचवा है सपने में काएं को दिखने का अर्थ दोस्तो सावन जेसे शुख माहा में आपको काएं का सपने में दिखाएं देखने का आर्थ आपको धरल आपकी प्राप्ते होने वाले है दोस्तों सावन के महां में अगर आपको यह सपने दिखाई दे तो आपको खुश हो जाईए क्योंकि आपकी सारी परेशानिये चुमुत तर्प होने वाली है और खुश्यों का आगम में होने वाला है सावन अपने साथ एक नई उर्चा नई खुशियां वे साथ ही साथ मंग लेकर आता है और अगर इस महीने आपको यह पांस अपने में से कोई एक सपना भी दिखाई दे तो खुश हो जाईए क्योंकि आपके आच्छे दिन आने वाले हैं तो सारे बग्जे मिलकर कहें ओम नम दोस्तों अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आया तो अपर से लाइक और कमेंट कीजेगा हम जद लोटेंगे एक नए और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद